हे गाईस, वेलकम टू माई घरेलू नुक से यूट्यूब चैनल, आज हम आपको बताएंगे आम खाने के फायदों के बारे में घर्मियों में आम खाना हमारी सिहत के लिए कितना फायदेमंद है ये जान करके आप हैरान होगे कच्चा आम खाए या पका हुआ आम खाए, कटा हुआ आम खाए या फिर पूरा साबूत चोस करके आम खाए या फिर इसका जूस बना कर खाए या चिकनी बना कर खाए आम किसी भी तरह से खाय जा सकता है और ये बहुत ही हमारे सरीर के लिए फायदेमंद होता है कर्मियों में आम हमें लू लगने से बचाता है, डिहाइड्रेशन होने से बचाता है, साथ ही साथ हमारे लिवर को मजबूत करता है, जिनको कब्ज की शिकायत रहती है, उनका कब्ज दूर करता है, साथ ही साथ प्रिग्मेंसी टाइम में भी आम हमारे लिए बहुत ही फायद करता है आम का सेवन करने से सरीर में ठंडक महसूस होती है डाइबटेज के रोग्यों को यह नहीं खाना चाहिए आम को सब फलों का राजा भी कहा जाता है क्योंकि यह तनाव से राहत दिलाने वाला जूस या फिर आम भुजन माना जाता है सुबह यदिखालिफेट हम इसका आम का जूस लेते है तो यह तनाव से राहत दिलाता है इसका सेवन करने से व्यक्ति की इम्मिनिटी अच्छी बनी रहती है साथी सा सरीर में पानी की कमी नहीं होती है इसलिए कर्मियों के दिनों में आम किसी भी रूप में आप सेवन जिरूर करें ऐसी ही जानकारी के प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, सेर करें थैंक्स पर वचिंग इस वीडियो